आप लोग कभी अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हुए हो? या मेरे पास बहुत ज़्यादा काम इकट्ठा हो गया है और अब पता नहीं मैं कैसे ख़त्म कर पाऊँगा इस काम को। बहुत ज़्यादा काम है और मेरे को बहुत जल्दी ख़त्म करना है। इस वाली बात को लेके हम परेशान रहते हैं। आपने भी देखा होगा। तो हम इंसानों की ज़्यादातर जो लोग हैं उनकी फितरत क्या होती है, हम अपने काम को पेंडिंग में डालते रहते हैं, इकट्ठा करते रहते हैं। और जब वो काम बहुत ज़्यादा तादाद में इकट्ठा हो जाता है ना, एक काम हो गया, दो काम हो गए, तीन काम हो गए, चार काम हो गए, हम क्या सोचते हैं एक साथ ही ख़त्म कर लेंगे। ये तो सोचते हैं और आने दो और ख़त्म कर लेंगे, अरे एक साथ काम ख़त्म कर लेंगे, थोड़ी देर का तो काम है, ये तो सोचते हैं हम लोग। लेकिन उसके बाद क्या होता है, फिर वो काम हमारे समेटने में नहीं आता, फिर वो जो काम होते हैं वो जल्दी जल्दी ख़त्म होने में नहीं आते और हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा काम हमको पहले करना चाहिए और कौन सा काम हमको बाद में करना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या, मैं भी ऐसी कर लेता था। तो अगर आप इस काम को बहुत लेकर, किसी भी चीज़ को लेकर अगर बहुत ज़्यादा परेशान हो कि मेरे पास बहुत ज़्यादा काम इकट्ठा हो गया है, तो आप सबसे पहले आप क्या कीजिए कि आप सारे कामों को एक साथ पेंडिंग में मत डालिए और धीरे-धीरे एक-एक करके अपने कामों को ख़त्म करते रहिए। सिंपल तरीका बता रहा हूँ मैं आपको। हम काम को पेंडिंग में डालते रहते हैं ये सोचकर कि यार हम तो बहुत बड़े तीरंदाज हैं और अपने सारे कामों को एक साथ ख़त्म कर लेंगे, फिर वो हमारे काम सारे समेटने में नहीं आते और फिर क्या होता है, हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए आप क्या कीजिए, एक एक करके कामों को ख़त्म करते रहिए और अपने ऊपर से सारा बर्डन हटाते रहिए। मस्त रहोगे, सही बता रहा हूँ मैं। ज़्यादा पेंडिंग में डालोगे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाओगे। मैं भी भुक्तभोगी हूँ, आपकी तरह मैं भी कर लेता था इस काम को, लेकिन अब मैं समझ गया हूँ और एक एक करके अपने कामों को ख़त्म करता रहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप भी आगे से ऐसा ही करेंगे। जय हिंद, जय भारत।